हेलो नमस्ते मैरे की मास्टर किश्टल हीलर आप सभी का त्रीपल एड ही लिंग में स्वागत करती हूँ उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे आज का मेरा विशे है एंजल नमबर 7 777777 एंजल नमबर 7 बहुत ही पवीत्र और आशिरवात का नमबर है जब भी आप अपने जीवन में खुद को बदलना चाहते हो आप में वो बदलाव लाना चाहते हो जो आपको और ज्यादा बैतर इंसान बनाता है उस और आप आगे बढ़ना चाहते हो चाहे भोतिक जीवन में या फिर आप आध्यात्मी जीवन में कुछ भी आप खुद को न और ये number दिखते हैं तो समझे कि देविय शक्ति आपको कोई ना कोई शंदेश, इशारा या शांकित देना चाती है शांकित एक भाशा ही है ये numbers क्यूंकि universe की कोई और भाशा नहीं होती वो numbers के जर्ये ही आपको कोई ना कोई इशारे देती रहती है आपकी जीवन में जो भी घटना वरतमार में चलती है उसके मुताबित आपको कोई नकोई शंदेश मिलते रहते है इन नमबर्स के जरिये आपको जानने की जरूरत है कि वो आपको क्या कहना चाहते है आपकी जीवन में जब भी बार बार दिखे तो कोई लक्ष जब आप पाना चाहते हो किशी दिशा की और आप जब बढ़ना चाहते हो उस और आप सोच रहे हो कि मुझे यह करना चाहिए जीवन में जब आप ऐसे इच्छाए रखते हो नई चीज पाने की कुछ प्राप्त करने की तो आपको यह नबर सेवन दिखता है कि हाँ आप आगे बढ़िए आपकी प्रात्ना है जो सुनी जा रही है युनिवर्स के द्वारा इश्वर के द्वारा आपकी इच्छाओ को सुना गया है और आपको आशिरवात मिल रहे है आप आगे बढ़िए आप सही दिशा की और चाहिए इश्वर आपके साथ ही है जब भी आपको नमबर डबल सेवन दिखता है तब आपको समझना चाहिए कि आप बहुत ही ज़्यादा भाग्य शाली हो क्योंकि इश्वर ये शक्ति या फिर ब्रह्माड ये उर्जा आपको डबल सेवन के जरीए बताती है कि आपके जीवन में जो भी बदलाव आ रहा है वो आपके जीवन में प्रगती, पैसे, सूख और शांती को लाएगा आप आपके जीवन में आगे बढ़ते रहिए चाहिए आप भाउतिक जीवन में आगे बढ़ना चाहते हो चाहिए आप आध्यात्म में आगे बढ़ना चाहते हो आपके लिए अच्छी राह खुलेगी आपके लिए बहतर जीवन को लाएगी और आप में बहुत ही बहतरीन बदलाव को लाएगी बस आप आगे बढ़िये इस और आपको प्रेणा देते है या फिर मोटी पेशन्स देते रहते है एंजल नमबर डबल सैवन एंजल नमबर त्रिपल सैवन आपको नई शक्ती और नई सहन सिलता देते है जब भी आप किसी परिक्षा में नाकामयाब होते हो असफल होते हो चाहे आप अपने जॉब में हो किसी कारिय में या फिर किसी भी फिल्ड में अगर आपको असफलता मिलती है आप पीछे हट करते हो उस वक्त आपको एंजे लंबर 377 दिखता है क्योंकि वो आपको मुटिवेशन देता है कि आपको पीछे हट नहीं करनी है आपको अपने आप पे भरोसा रखना है अपने भागया पे और खास करके अपनी मेहनत पे आपको भरोसा रखना है चाहे नाकामियाभी आई है तो आपको अपनी कदम को पीछे नहीं लेना है आपको आगे बढ़ना है और जादा मेहनत करनी है खुद की मेहनत पे और इश्वर पे आपको पूर्ण शद्धा रखनी है वो आपके साथ है आपको सफलता दिलवाएंगे ही दिलवाएंगे बस आपको जरूरी है फिर से खड़ा होने की मेहनत करने की तो आपको सफलता की और और आपको कामियाभी की और वापस आपको उठ खड़ा होने के लिए इशारा करती है एंजल नमबर 777 की शक्ती या फिर देविय उर्जा एंजल नमबर 7777 जब आपको दिखता है तब आप जो कुछ हाशिल करना चाते हो जिस लक्ष की और आप चाहना चाते थे जीवन में वो बिल्कुल ही आपके करीब है आपकी मनजिल आपके करीब है इस और ये नमबर इशारा करता है चाहे वो आप भौतिक जिवन में कुछ पाना चाते हो या फिर आध्यात्मिक्ता की और आप और आगे बढ़ना चाते हो तो आप बिल्कुल ही अपनी मनजिल के करीब है आप जो पाना चाते हो वो आपको मिलने वाला है लेकिन अगर कोई अगर वीगना आता है तो आपको भरोसा नहीं डगमागाना है आपको डटे रहना है उसी रापे चलते ही रहना है क्योंकि जब भी सुबह होने उक्की होती है जब उजाला आने का होता है उस वक्त ही घना अंधेरा होता है जो नया उजाला लाता है बिल्कुल करीब होते हो आप लक्षे के करीब होते हो तब कोई न कोई विगना आता है जो आपको थोड़ा पीछे हटाता है या फिर आपके कदम को डगमगा देता है तो आपको बिल्कुल ही डगमगा नहीं है गबराना नहीं है आपके लक्षे के और आपको आगे ही बढ़ दोश्तू, आज की मेरी कोशिश थी अग्जल नमबर 7, डबल 7, त्रिपल 7 और 7777 का मतलब बताने की उमीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी मेरा चैनल देखने के लिए धन्यवाद, God bless you and love you all Thank you